हेलो दोस्तों, अगर आप भी upi यूज करते हैं, चाहे वो Google Pay, Paytm, Phone Pay कुछ भी हो सकता है, और वो आपके मोबाइल से लॉगआउट हो चुका है और आपका रिचार्ज भी ख़त्म हो गया है, तो उसको लॉगिन कैसे करना है ये बताने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम ये बताने वाले हैं कि अगर आपके मोबाइल में रिचार्ज रहेगा तो कैसे कर सकते हैं। आप लोग वीडियो को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आप लोग कुछ नहीं समझ पाइएगा। उसके बाद हम ये भी बताने वाले हैं, पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे कि क्यों नहीं हो पाता है। अगर मान लो कि रिचार्ज नहीं है लेकिन मैसेज तो आ रहे हैं ना हमारे मोबाइल पर, उसके बाद भी क्यों नहीं हो पाता है ये भी बताएंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर दिए हैं, मोबाइल नंबर डाल करके। हमारा यहाँ पर वेरीफाइड भी हो चुका है। वेरीफाई होने के बाद अकाउंट को एक्टिवेट करेंगे। सब खेला यहीं पर है। जी हाँ दोस्तों, अकाउंट एक्टिवेट करते समय ना आपके मोबाइल पर तो मैसेज आ जाता होगा, जियो का सिम होगा तो, उसके बाद भी क्यों नहीं चालू होता है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपके मोबाइल पर मैसेज आएगा, उसके बाद इधर से एक और रिटर्न मैसेज जाएगा आपके बैंक में, और ये काम होता है एकदम एक मिली सेकंड में, और बैंक वेरीफाइड करता है, उसके बाद ही आपका अकाउंट चालू हो पाता है। इसीलिए आपके मोबाइल में अगर रिचार्ज नहीं रहता है तो ये वाला चालू नहीं हो पाता है। चलिए यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ पर से बैक आ जाएंगे। हमारा जो है अकाउंट चालू हो चुका है पूरा अच्छी तरीक़ा से, देख सकते हैं यहाँ पर। अब क्या करेंगे, तो अब कुछ नहीं करना है। अगर आप लोगों के मोबाइल में रिचार्ज नहीं है तब कैसे लॉगिन करेंगे, उसका दोस्तों दो उपाय है। एक उपाय है कि जो रोड के किनारे सिम देता है, रिचार्ज नहीं रहता है तो क्या करता है, वो सिम को पोर्ट कर देता है। वो अपने पैसा से रिचार्ज करेगा, फ्री में पोर्ट करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि उन लोगों का टारगेट होता है कि अगर एक दिन में दस सिम पोर्ट करेंगे तो अभी हमको एक हज़ार पाँच हज़ार मिलने वाला है, नहीं तो एक भी रुपया नहीं मिलेगा, टारगेट पूरा नहीं होगा। तो इस इसीलिए टारगेट को अचीव करने के लिए कुछ इन्वेस्टमेंट वे लोग करते हैं। तो इसीलिए आप लोग पोर्ट करवाइएगा तो आपके मोबाइल में फ्री में रिचार्ज आ जाएगा, और उसके बाद आप लोग लॉगिन कर लीजिएगा। दूसरा तरीका ये है कि आप लोग केवल मैसेज वाला रिचार्ज कर सकते हैं। केवल मैसेज वाला तो रिचार्ज होता नहीं है, तो आप लोग मिनिमम रिचार्ज कर सकते हैं जो कीपैड में लग पाए, या फिर बटन वाला रिचार्ज कर सकते हैं जो जियो के बटन वाले मोबाइल में लग पाए, तो वो वाला रिचार्ज करके आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही।